आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी moong की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है।
moong की रेसिपी ऐसे भी खाने में बहुत ही हेल्दी है और ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है। तो चलिए moong की रेसिपी मैं बनाना शुरू करती हूँ। सबसे पहले मैं moong को इसे रात भर भिगो ली और पानी से मैं निकाल ली हूँ। ये बहुत ही फुला हुआ moong है। moong आप चाहे तो कच्चा भी खा सकते हैं। मैं कढ़ाई को गर्म कर लिए हैं, इसमें तेल, मिर्च, जीरा का फ़ोरन डाल के इसे मैं पका लेती हूँ। और मैं इसमें जीरा डालकर थोड़ी देर पकाकर मैं प्याज डाल देती हूँ। प्याज को मैं हल्का भून लेती हूँ। अब प्याज को थोड़ी देर इसे भून लें।
moong तो ऐसे भी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप चाहे तो इसे फुलाकर खाएं या सब्जी बनाकर खाएं, ये दोनों बहुत ही हेल्दी है। मैं प्याज को थोड़ी देर इसे भून ली हूँ। अब मैं इसमें फुला हुआ moong जो है इसमें मैं डालकर इसे भून लेती हूँ। आप इसे अच्छे से इसे लो फ्लेम पर अच्छे से आप भून लें।
moong को आप अच्छे से भूनेंगे तो आपका जो moong जो है ये कच्चापन दूर हो जाएगा। आप इसे ढककर थोड़ी देर इसे भून लें। मैं moong को थोड़ी देर इसे भून ली हूँ। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक को डाल देती हूँ। नमक आप अपना अनुसार ले सकते हैं। अब मैं इसे मिला लेती हूँ। मिलाकर और मैं भून लेती हूँ।
आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करके देखें। ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने और सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। moong को हम भून लिए हैं। इसमें मैं एक चम्मच हल्दी पाउडर को गरम मसाला और लाल मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर मैं इसे भून लेती हूँ। ये बहुत ही कम तेल मसाला में बनकर तैयार हुआ है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी और सेहत के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। मैं इसे अच्छे से भून लेती हूँ। आप मसाला को अच्छे से भून लें ताकि ये कच्चापन ना रहे।
आप इसे बीच बीच में चलाते रहें और ढककर इसे थोड़ी देर और पका लें। इसे आप ढककर पकाएंगे तो ये जल्द पककर तैयार हो जाएगा और खाने में भी बहुत ही अच्छी लगेगी। इसे थोड़ी देर में और पका लेती हूँ और मैं चेक कर लेती हूँ कि हमारा moong ये पका है या नहीं। हमारा moong लगभग पककर तैयार है। मैं इसे मिलाकर उतार लेती हूँ। हमारा टेस्टी फ्राई moong का सब्जी बनकर तैयार है। आप इसे खाइए और एंजॉय कीजिए। हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो हमारी टेस्टी moong फ्राई कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो आप सभी से मिलती हूँ कल नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।